हेलो स्टूडेंट्स तो बच्चे काम पर जा रहे हैं कविता का। हमने तीसरा पद्य हमने पढ़ा था और उसमें से कुछ प्रश्न किए गए थे। तो आइए उन प्रश्नों के उत्तर हम जान लें कि उसका सही उत्तर क्या होगा। तो पंक्तियाँ थी तो फिर बचा ही तो फिर बचा ही क्या है इस दुनिया में? कितना भयानक होता अगर ऐसा होता। भयानक है लेकिन इससे भी ज़्यादा यह कि हैं सारी चीज़ें हस्ब मामूल। पर दुनिया के हज़ारों सड़कों से गुज़रते हुए बच्चे, बहुत छोटे छोटे बच्चे काम पर जा रहे हैं। पहला प्रश्न तो फिर बचा ही क्या है इस दुनिया में का आशय स्पष्ट कीजिए। और सही उत्तर इसका यह है कि इस पंक्ति का आशय है, अगर नन्हे बच्चों को बचपन की सारी सुविधाएँ न मिलें तो वह जीवन निरर्थक है। ऐसा जीवन आनंदपूर्ण नहीं हो सकता। ठीक है? पहले प्रश्न का फिर से उत्तर सुनिए। तो फिर बचा ही क्या है इस दुनिया में पंक्ति का आशय है? अगर नन्हे बच्चों को बचपन की सारी सुविधाएँ न मिलें तो वह जीवन निरर्थक है। ऐसा जीवन आनंदपूर्ण नहीं हो सकता। दूसरा प्रश्न, भयानक होता अगर ऐसा होता का आशय स्पष्ट कीजिए, ठीक है? तो इसका सही उत्तर है कि कवि कहना चाहता है कि यदि सचमुच बच्चों के लिए सारी सुविधाएँ नष्ट हो गई होती, गेंदें, रंगीन पुस्तकें, खिलौने, विद्यालय, मैदान, आँगन, बाग बगीचे नष्ट हो गए होते तो यह बच्चों के लिए बहुत भयानक संकट होता। तब सारी दुनिया ही बदरंग हो जाती। तीसरा प्रश्न, अधिक भयानक स्थिति क्या है? तो अधिक भयानक स्थिति क्या है? इसका सही उत्तर है, कवि की दृष्टि में आज अधिक भयानक स्थिति यह है कि संसार में बच्चों के खेल, मनोरंजन और पढ़ाई के लिए वस्तुओं की कोई कमी नहीं है, किंतु फिर भी अनेक अभागे उनसे वंचित हैं। गरीबी के कारण उन्हें बचपन में ही कामकाज करना पड़ता है। अगला प्रश्न, कवि बच्चों के काम पर जाने पर चिंतित क्यों है? और इसका सही उत्तर है, कवि बच्चों के काम पर जाने के कारण चिंतित है। उसे लगता है कि बच्चों को खेल कूद और पढ़ाई लिखाई में मस्त रहना चाहिए। बचपन अपने सुख और विकास के लिए होता है। बच्चों पर रोजी रोटी कमाने का बोझ नहीं डालना चाहिए। तो आप सभी लकी हैं कि आपको ऐसा बोझ नहीं है, आपको पढ़ने का मौका मिला है, तो समय बर्बाद ना करें, पढ़ें, सुनें, ध्यान दें, काम अपना पूरा करें। पाठ्य पुस्तक के प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, ठीक है। जितने दो तीन प्रश्न हम कर लेते हैं उतना आप लिख लीजिएगा, बाकी फिर हम अगले वीडियो में कर लेंगे, ठीक है। तो चलिए, पहला प्रश्न है पाठ्य पुस्तक का। कविता की पहली दो पंक्तियों को पढ़ने तथा विचार करने से आपके मन मस्तिष्क में जो चित्र उभरता है उसे लिखकर व्यक्त कीजिए। देखिए, आपके मन मस्तिष्क में क्या चित्र उभरता है, है ना, तो स्वयं इसका उत्तर लिखना चाहिए। चलिए फिर भी हम इसका उत्तर साझा करते हैं। कविता की पहली दो पंक्तियाँ इस प्रकार हैं कि कोहरे से ढकी सड़क पर बच्चे काम पर जा रहे हैं सुबह सुबह। तो देखिए, मेरे मस्तिष्क में जो ख्याल आता है कि इन्हें पढ़कर मेरे मन मस्तिष्क में चिंता और करुणा का भाव उमड़ता है। करुणा का भाव इस कारण उमड़ता है कि इन बच्चों की खेलने कूदने की आयु है, किंतु ये पहला प्रश्न है भाई, इसको देख लीजिएगा, ठीक है। तो इन्हें पढ़कर मेरे मन मस्तिष्क में चिंता और करुणा का भाव उमड़ता है। करुणा का भाव इस कारण उमड़ता है कि इन बच्चों की खेलने कूदने की आयु है, किंतु इन्हें भयंकर कोहरे में भी आराम नहीं है। पेट भरने की मजबूरी के कारण ही ये ठंड में सुबह उठे होंगे और न चाहते हुए भी काम पर चल दिए होंगे। चिंता इसलिए उभरी कि इन बच्चों की यह दुर्दशा कब समाप्त होगी, कब समाज बाल मजदूरी से मुक्ति पाएगा। परंतु कोई समाधान न होने के कारण चिंता की रेखा गहरी हो गई है। देखिए, हमारे सरकार ने कितने कानून बनाए इन बच्चों के लिए, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं शायद नज़रअंदाज हो जाती हैं ये चीज़ें और बच्चे आज भी आप देखें तो काम पर जाते नज़र आते हैं छोटे-छोटे बच्चे अपने पेट भरने के लिए, मजबूरी के कारण, लेकिन वो जाते हैं। ठीक है, देखिए दूसरा प्रश्न है, कवि का मानना है कि बच्चों के काम पर जाने की भयानक बात को विवरण की तरह न लिखकर सवाल के रूप में पूछा जाना चाहिए कि काम पर क्यों जा रहे हैं बच्चे। कवि की दृष्टि में उसे प्रश्न के रूप में क्यों पूछा जाना चाहिए? क्यों चाहता है कवि कि इसे प्रश्न के रूप में पूछा जाए? तो देखिए इसका उत्तर है, किसी बात का विवरण देने का अर्थ है बात को सामान्य मानकर उसकी जानकारी भर देना। ठीक है, उसकी जानकारी देना, सामान्य मानकर उसकी जानकारी देना। विवरण के साथ लेखक का कोई भावनात्मक लगाव नहीं होता, न ही कोई गहरी चिंता होती है, परंतु प्रश्न के रूप में प्रस्तुत करने में एक चिंता होती है, जिज्ञासा और तड़प होती है, समस्या के साथ गहरा जुड़ाव प्रकट होता है। अतः लेखक चाहता है कि बाल मजदूरी की समस्या के साथ समाज का गहरा सरोकार होना चाहिए। उसे सामान्य बात मानकर नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए। ठीक है, तीसरा प्रश्न देखिए, सुविधा और मनोरंजन के उपकरणों से बच्चे वंचित क्यों हैं? And this is very important question. सुविधा और मनोरंजन के उपकरणों से बच्चे वंचित क्यों हैं? और उत्तर इसका है कि समाज की व्यवस्था और गरीबी के कारण बच्चे सुविधा और मनोरंजन के उपकरणों से वंचित हैं।
भारत में करोड़ों लोग पेट भर रोटी नहीं जुटा पाते, इसलिए उनके बच्चों को भी बचपन से कामकाज करना पड़ता है। यह उनकी जन्मजात विवशता होती है। एक भिखारी, मजदूर या गरीब व्यक्ति का बच्चा गेंद, खिलौने, रंगीन किताबें कहाँ से लाए? समाज की व्यवस्था भी बाल श्रमिकों को रोकने में सक्षम नहीं है। यद्यपि सरकार ने इस विषय में कानून बना दिए हैं, किंतु वह बच्चों को निश्चित रूप से ये सुविधाएँ दिला पाने में समर्थ नहीं है। न ही सरकार या समाज के पास इतने साधन हैं, न गरीबी मिटाने के उपाय हैं और न इच्छा शक्ति, इसलिए बच्चे वंचित हैं। तो आज ये तीन प्रश्न ही आप सुनकर अपनी नोटबुक में इसे लिखें, ठीक है? और जो पद्यांश में से हमने प्रश्न उत्तर साझा किए होते हैं वो ज़रूर उसको सुने और ध्यान दें उन पर, और अपनी नोटबुक में पाठ्यपुस्तक के प्रश्न उत्तर ज़रूर कर लें। अगले वीडियो में अगले प्रश्न उत्तर के साथ प्रस्तुत होंगे। Till then bye and thank you.